तो मौत खूबसूरत होती है, ऐसा सुना तो था मैंने, एहसास था, अनुभव नहीं था। तो मैंने सोचा चलो पता करते हैं। तो मैंने मरने की तैयारी की खूबसूरती के साथ। मैंने इंतज़ार किया कि वो घर से चला जाए, यानी कि मेरा पति। और जब वो घर से गया तो मैं अपनी अलमारी की तरफ गई और मैंने वहाँ से खूबसूरत लिबास निकाला, सफ़ेद जॉर्जेट लहराता हुआ गुलाबी फूलों के साथ। मैंने अपने हाथों के ऊपर गुलाबी पेंट लगाया, आँखों को लाइनर लगा के काजल डाला। और मेरे बाथरूम में एक बड़ा सा टब था काले संगमरमर का, उसके अंदर में मैंने गुनगुना सा पानी भरा, गुलाबी फूल के पत्तियों को उसमें मैंने छोड़ दिया, थोड़ा सा गुलाब का इत्र भी डाल दिया, दिए जलाए, अपनी सारी दवाइयों को टब के आसपास जमा दिया, अपने बालों को संवारा और मरने के लिए तैयार हो गई खूबसूरती के साथ। तभी मेरी नज़र उस बगल में पड़ी हुई खुखरी पे पड़ी जिससे वो रोज़ रात को मुझे काटता था। मैंने उस खुखरी को उठाया और अपने बगल में रख लिया कि आज के बाद इस खुखरी का मुझ पर कोई जोर नहीं चलेगा। मैं तैयार थी मरने के लिए। जैसे ही मैं टब में कदम रखने वाली थी, वो लौट गया, अंदर आ गया। उसने ये सब देखा और जोर की ठठा के हंसा। उसने एक हाथ से सारे दियों को बुझा दिया, मेरी सारी दवाइयों को फेंक दिया, मेरे सारे कपड़ों को फाड़ दिया और खुद टब में घुसकर साबुन की झाग बना बना कर नहाने लगा। उसे देखकर मेरा पूरा बदन जैसे ऐंठने लगा, मेरी आंखें मिचमिचाने लगी, मेरे जबड़े ऐंठ गए, मेरे अंदर से एक गुर्राहट सी निकलने लगी। मैंने खुखरी को उठाया और उसके सीने में घोंप दिया और घोंपती रही और घोंपती रही जब तक सारा पानी लाल हो गया।
दीवारें भी लाल हो गई, मेरे गाल भी लाल हो गए। मैंने अपने गालों को साफ किया, अपने फटे हुए कपड़ों को पहना, उस खुखरी को उठा के अपने पास रखा, खिड़की से डूबते हुए सूरज को देखा और वहीं ज़मीन पर बैठ गई। मेरी कहानी है जिसे मैंने एक नाटक में बदल दिया। सच कहानियों में छुपकर महफूज हो जाता है, है ना? नहीं, मैंने <laughs> अपने पति को नहीं मारा, नहीं तो मैं <laughs> आज यहाँ नहीं खड़ी होती। पर उसके अलावा मैंने इस ज़िंदगी को जिया था। लाचार, बेबस, हताश, मजबूर ज़िंदगी। नमस्कार, मेरा नाम smita bharti है और मैं Sakshi नाम की एनजीओ चलाती हूँ। Sakshi NGO 1992 में स्थापित हुई थी और इसने बड़ा काम किया है। हमारे देश में जो कानून है सेक्सुअल हैरेसमेंट को रोकने के लिए एट वर्क प्लेस, वो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन Sakshi का ही है। <laughs> तो वापस चलती हूँ मैं अपने बचपन की ओर। चार बहनों में सबसे बड़ी थी मैं। किताबें भर भर के पढ़ी, Shimla में पली बड़ी। वहीं पे एक गेटी थिएटर नाम का एक बहुत पुराना थिएटर है जो सभी को पता होगा शायद। वहाँ पे अंग्रेज़ों के ज़माने से थ्री एक्ट प्लेज हुआ करते थे कॉमेडी के, है ना। तो एक बारी उसका जब मैं सात आठ साल की रही होंगी तो उसके तहखाने की सफाई हुई और मेरे एक मामू वहाँ पे वॉलंटियर का काम कर रहे थे और करीब 200-300 ऐसी ओरिजिनल किताबें थ्री एक्ट प्लेस की कॉमेडी की उठा के घर ले आए जो छपी नहीं है किसी और के लिए। पीले कागज़, लंबी लंबी लीगल पेपर के साइज़ की किताबें। उन किताबों को मैंने रच के पढ़ा और तभी से मेरे अंदर में बीज पड़ा नाटक लिखने का। ग्यारह साल की उम्र में मैं दादके में आ गई तो दादाजी मेरे किसान, घर में भैंसे, खेत, तो भैंसों का दूध निकालना, उनका चारा पानी करना, खेतों में बीज डालना, है ना, फसल काटना। तो कहाँ नानका का पढ़ाई लिखाई से कहाँ खेतों का पूरा एक्सपोजर।
एक बहुत ही पूरा एक होलिस्टिक बचपन जिसको कहते हैं, बहुत से मायनों में था। बड़ी हुई तो लोग मुझे ज़िद्दी कहते थे, हठी कहते थे, हेड स्ट्रॉन्ग कहते थे। स्कूल की हेड गर्ल थी, इंटरैक्ट की सेक्रेटरी थी। आ, हर साल आ, स्कूल के अंदर में मेरा नाटक तो होना ही था, मोनो एक्ट आधे घंटे का। कोई कहता डॉक्टर बनेगी, <laughs> कोई कहता था लेखक बनेगी, लेकिन पापा को हार्ट अटैक आ गया। चार बहनों में सबसे बड़ी थी, माँ डर गई, सबने कहा शादी कर दो, बड़ी बेटी है, चार बेटियों की माँ है, बाद में क्या होगा पता नहीं चलेगा। शादी कर दी। बीस साल में बेटा भी हो गया। मैं शादी करना नहीं चाहती थी, खासकर एक ऐसे घर में, एक ऐसे परिवार में जहाँ पढ़ाई लिखाई को तवज्जो नहीं दी जाती थी, जहाँ पढ़ी लिखी लड़कियों की इज्जत नहीं थी। हाँ, मैंने शादी के बाद कॉलेज किया, ग्रेजुएशन ख़त्म करी, छिप छिप कर पोस्ट ग्रेजुएशन भी करी, बाथरूम में बंद करके अपने आप को किताबें भी पढ़ी और कविताएं भी लिखी। लेकिन संपन्न परिवार के होते हुए भी घर का सारा काम करने के बाद मुझे अपने लिए ज़रा से समय को निकालने की इजाज़त मिलती थी और मुझे इसमें कोई खराबी नहीं लगती थी, मुझे इसमें कोई परेशानी भी नहीं लगती थी। हाँ, गुस्सा आता था, लगता था कि अरे सब तो अपने मन की कर रहे हैं और मुझे ही क्यों, पढ़ना भी है, बच्चे को भी देखना है, घर को भी देखना है, मुझे क्यों नहीं हक है कि मैं पढ़ सकूं, क्योंकि मुझे पढ़ने का शौक़ है, मुझे आगे बढ़ना था। ये घरेलू हिंसा हो सकती है, ऐसा तो ख्याल भी नहीं आया। पर धीरे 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 बातें बढ़ती गईं। जो बात बातों से होती थी, डांटना, डपटना, धमकाना, हक को रोक लेना, वो फिर हाथ उठने भी लगे। घरेलू हिंसा के भी ना कई रूप होते हैं। सभी घरों में एक जैसी नहीं होती है, सभी परिवारों में एक जैसी नहीं होती है, सभी दंपतियों के बीच में एक जैसी नहीं होती है, सभी अपनों के बीच में एक जैसी नहीं होती है। कहीं तो वो मौखिक होती है, कहीं आर्थिक होती है, कहीं भावनात्मक होती है। <laughs> पर आप कुछ भी कह लें, होती तो हिंसा ही है ना। मैं संपन्न परिवार से थी, संपन्न परिवार में ब्याही गई थी। वहाँ पर मेरे साथ होने वाली हिंसा अजीब थी। अपने पसंद के, अपनी मनमर्जी के हिसाब से कपड़े ना पहनने दिए जाएं। आप कहोगे इसमें भी क्या बड़ी बात है, लेकिन मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी। मुझे साड़ियाँ पहननी अच्छी लगती थी, मुझे तन की नुमाइश करनी ज़रा भी अच्छी नहीं लगती थी। लेकिन मुझे कहा जाता था कि छोटे कपड़े पहनो, तन दिखना चाहिए। क्यों? हर रोज़ रात को बाहर जाना होता था, मैं नहीं जाना चाहती थी। हर रोज़ रात की पार्टीज मुझे नहीं चाहिए थी। मैं घर पर अपने बच्चों के साथ रहना चाहती थी, लेकिन छोटे कपड़े पहनकर तन की नुमाइश करते हुए बाहर जाना पड़ता था। और रोज़ रात को वापस आने पर बेल्ट से पिटाई भी पड़ती थी कि मैं छोटे कपड़े पहनकर दूसरे मर्दों को लुभा रही थी। तो फिर रोज़ रात को ना चाहते हुए भी इंटीमेट होना पड़ता था, पिटाई खाने के बाद भी। ये कैसे कोई किसी को बताए, ये कैसे खुद को समझाए? इतने साल खुद को ग्लानि, खुद को इतनी शर्म आती रही कि मेरे होठ सिल गए। किसी को पता नहीं चला कि मेरे साथ क्या हो रहा था, क्योंकि मुझे बहुत शर्म आती थी बोलने में। और आपको भी आती होगी।
कि ऐसी बातें हम खुद से नहीं कर पाते, किसी और से कैसे कहें, कौन समझेगा? कानून भी तो नहीं है इसके लिए हमारे पास। अठारह की उम्र में शादी हो गई थी, लेकिन ये सब झेलते झेलते बारह साल निकल गए। बारह साल जब मैं खुद से अलग होती गई, खुद को पहचान नहीं पा रही थी मैं, आदत सी पड़ गई थी मुझे झेलने की, सहने की, चुप रहने की। इसके अलावा चारा भी क्या था मेरे पास, क्योंकि संस्कार ही ऐसे थे, है ना, अच्छे घर की लड़की हो, डोली जाएगी अर्थी आएगी, मर्यादा की दहलीज को कैसे लांघोगी? अरे घर में बर्तन खनकते हैं, कोई अपनों की बात का बुरा मनाता है, बच्चों की खुशी में खुशी ढूंढ लो। बात इस हद तक बढ़ गई थी, उम्मीद ने साथ इस हद तक छोड़ दिया था कि मुझे लगा कि जिंदगी में कुछ बचा ही नहीं है। तब उस दिन मैंने मरने की सोची, पर साथ ही जब मरने की सोची तो लगा जब मरना ही है तो चलो मर के बाहर निकलने से अच्छा ऐसे ही बाहर निकल जाओ, लांग जाओ इस दहलीज को। निकल गई मैं अपने पीछे एक बहुत बड़ी ज़िंदगी के शून्य को छोड़ के आने वाली ज़िंदगी के शून्य में, जहाँ मुझे कुछ नहीं पता था कि क्या होगा, कौन सहारा देगा, कौन हाथ और साथ दोनों छोड़ देगा। पर मन में सिर्फ एक दृढ़ विश्वास था कि मैं अपने पैरों पे खड़े होकर आत्मसम्मान के साथ, इज्जत के साथ अपने बच्चों को बड़ा करूंगी, नहीं सहूंगी ये सब। ऐसी कौन सी कमी है मुझ में कि मुझे ये सब सहकर ही अपने बच्चों को बड़ा करना है। नहीं किया काम कभी तो क्या हुआ, ढूंढ लूंगी काम, कुछ तो मिलेगा। बस इसी दृढ़ विश्वास के साथ मैं चल पड़ी बाहर। और देखिए, जब विश्वास हो ना अपने अंदर तो रास्ते भी खुल जाते हैं। कभी काम नहीं किया था, लेकिन कृष्णामूर्ति की किताबें बहुत पढ़ी थी, जिद्दू कृष्णामूर्ति की, कि अपने बच्चों को उस वातावरण में भी मैं ऐसे पाल पोस के बड़ा करूंगी कि उन्हें महसूस ना हो कि ये पेट्रियार्कल वायलेंस, ये डोमेस्टिक वायलेंस, इसका जो सारा इम्पैक्ट है वो उनको किसी तरह से लाचार ना बना दे मेरी तरह। तो जब मैं बाहर निकली तो मैं लाइक अ पिलग्रिमेज की जैसे मैं एक <laughs> धाम पे जाते हैं तो मुझे लगा मुझे ऋषि वाली जाना चाहिए। जिद्दू कृष्णमूर्ति के उस बड़े से बैनियन ट्री के नीचे बैठकर बातें करनी चाहिए। सिर्फ दिल का सुकून वहाँ ढूंढूंगी। और जब मैं रात भर बस में चेन्नई से ऋषि वाली जा रही थी, मदनापल्ली जा रही थी, तो मेरे बगल में एक दंपति बैठी हुई थी जिसने अभी-अभी ऋषि वाली में टीचर की नौकरी ली थी। तो मैंने उनको देखकर सोचा, मैं तीस की थी तब, दो बच्चे थे, एक दस एक सात, और उनको देखकर मैंने सोचा कि अरे इन्होंने भी तो कभी पढ़ाया नहीं है, और अगर इन्हें कृष्णा मूर्ति के ऋषि वाली जैसे स्कूल में नौकरी मिल सकती है तो मुझ में क्या कमी है, मुझे भी मिल सकती है। और मैं सीधा पहुंच गई उनके ऑफिस कि मुझे यहाँ पढ़ाना है, और सब लोग बहुत ज़ोर से हंसे। उन्होंने बोला पहले कभी पढ़ाया आपने? वहाँ से शुरू हुई थी मेरी ज़िंदगी दोबारा कृष्णा मूर्ति के स्कूल से। सह्याद्री के स्कूल में मुझे नौकरी मिली, बच्चों को अच्छी एजुकेशन मिली। जो मेरा सबसे बड़ा डर था कि अगर मैं घर से बाहर निकलूंगी तो मेरे बच्चों की पढ़ाई का क्या होगा, वो इतने संपन्न परिवार से हैं, बाहर निकल के उन्हें उन्हें struggle करना पड़ेगा क्योंकि मेरा निर्णय है बाहर निकलने का, तो ये गलत हो जाएगा ना। पर ये सारे डर मेरे उसी दिन छूट गए। शादी के बारह सालों ने मुझे बुरी तरह से तोड़ दिया था। ये बात मुझे तब समझ में आई जब कृष्णा मूर्ति स्कूल के पर्यावरण में मैंने अपने आप को, अपने टुकड़ों को जोड़ जोड़ कर अपने आप को पूरा किया। लेकिन तब भी मैं अपने से पूरी तरह जुड़ नहीं पा रही थी। कुछ सवाल थे जो मुझे बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे थे। मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि ऐसी कौन सी बातें हैं, ऐसी कौन सी सोच है जो हमें हताश कर देती है, हमें हाँ बोलने पे मजबूर कर देती है जब हम ना बोलना चाहते हैं। हम क्यों सहम जाते हैं, हम क्यों डर जाते हैं, क्यों हम अपनी हद की सीमा बार-बार किसी को लांघने देते हैं, क्यों हम बार-बार अपनी अस्मिता पर, अपने आत्मसम्मान पर आघात झेलते रहते हैं, क्यों हम सीधे होकर आंखों में आंखें डालकर उन्हें रुकने के लिए नहीं बोल पाते हैं, जुबान पर ताला क्यों लग जाता है? क्योंकि हमें बचपन से ही सिखाया नहीं गया है कि खुद से खुद की इज़्ज़त कैसे करें, खुद से मोहब्बत कैसे करें। जब ये बात समझ में आई तो ऐसा लगा जैसे बहुत देर हो जाएगी। तब मेरा साक्षात्कार हुआ Sakshi NGO के साथ। Sakshi NGO जो औरतों के लिए काम कर रही है, पीड़ित औरतों के लिए काम कर रही है, जेंडर बेस्ड वायलेंस को रोकने के लिए काम कर रही है, 1992 से काम कर रही है। वहाँ पर मैंने एक घरेलू हिंसा से पीड़ित औरतों के साथ में काम करना शुरू किया। उनके साथ मैंने नाटक बनाने शुरू किए। उनके साथ मैं अपनी ज़िंदगी के साथ साथ उनकी ज़िंदगी की उस परत दर परत के अंदर पहुंचने लगी कि जहां पर हम हताश होना शुरू हो जाते हैं, जहां पर हम खुद को दूसरे की ओर छोड़ देते हैं। पर ये भी सच है ना कि मेरी आइडेंटिटी सिर्फ ये वायलेंस नहीं है, इस वायलेंस के बियॉन्ड भी मेरी आइडेंटिटी है। उस आइडेंटिटी तक मैं कैसे पहुंचूं? ये सवाल मुझे बहुत ज़्यादा परेशान करता रहा कि मैं ज़िम्मेदारी अपने प्रति अपनी ज़िम्मेदारी कैसे निभाऊं। बहुत सालों के बाद समझ में आया कि मैं अपने प्रति अपनी ज़िम्मेदारी इसलिए नहीं निभा पा रही थी क्योंकि छः साल की उम्र में मैंने अपना हाथ छोड़ दिया था। छः साल की उस बच्ची को मैंने अकेला छोड़ दिया जिसका विश्वास उसके किसी अपने ने तोड़ा था। छः साल की उस बच्ची को मैं आज तक माफ़ नहीं कर पाई क्योंकि उस समय उसके शरीर को वो स्पर्श अच्छा लगा था। ज़िंदगी भर उस बच्ची को मैंने इस भार को उठाने दिया, यानी कि मैंने उस भार को उठाया कि गलती मेरी थी। मैं उस बच्ची को आज तक नहीं समझा पाई कि गलती उसकी नहीं थी, जिम्मेदारी उसकी नहीं थी, जिम्मेदारी उसके घर के बड़ों की थी कि वो उसको महफूज रखें। इसलिए मैंने अपने आप को किसी भी रिश्ते में महफूज नहीं रहने दिया, चाहे वो शादी की आड़ में बलात्कार ही क्यों ना हो, होने दिया, क्योंकि मैंने उस छः साल की बच्ची का हाथ छोड़ दिया था।
जब ये बात समझ में आई तो लगा कि अगर सबसे बड़ा काम कोई करना है तो ये कि घर घर में होने वाली इन हादसों को रोकना पड़ेगा। जहाँ कोई अपना किसी अपने के विश्वास को रोज़ तोड़ रहा है, उसकी सीमा लांघ रहा है, उसके साथ यौन शोषण कर रहा है, उसके साथ घरेलू हिंसा कर रहा है। मुझे हर घर में जिम्मेदार इंसान चाहिए, जिम्मेदार बड़े चाहिए जो बच्चों को महफूज रख सके। मुझे हर रिश्ते में ऐसी ज़िम्मेदारी चाहिए कि जो रिश्ता महफूज रखने के लिए है, वो रिश्ता महफूज रख सके। इसलिए आज मैं साक्षी के साथ देश के चालीस हज़ार कॉलेजेस में चालीस लाख युवा वर्ग के साथ इसी बात पर काम कर रही हूँ कि हम कैसे जिम्मेदार बन सकते हैं अपने लिए, अपने परिवार के लिए, अपने प्रियजनों के लिए। कैसे हम खुद से खुद को जोड़ के रख सकते हैं अपने लिए, अपने परिवार के लिए, अपने प्रियजनों के लिए। कैसे हम ये एक मुहिम चला सकते हैं कि हम ना करेंगे, ना करने देंगे। अगर हो रहा है तो रोक देंगे और अगर हुआ है तो बोल के रहेंगे, क्योंकि शर्म का भार मेरा नहीं है। शर्म उसे आनी चाहिए जिसने हिंसा की है।
किसी से पूछा गया वुमेन एम्पावरमेंट क्या है? किसी ने बोला अपने पैरों पर खड़ा होना। तो किसी ने कहा खुद के फैसले खुद से लेना, जिसका एक ही मतलब है फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होना। ये मैसेज उन सभी महिलाओं के लिए है जो फैमिली और फाइनेंशियल चुनौतियों के बाद भी अपने लिए, अपने परिवार के लिए, अपने बच्चों के लिए कुछ ना कुछ करना चाहती हैं। अगर आप चाहती हैं तो सब कुछ संभव है, पर ज़रूरत है तो सिर्फ आपके जुनून की, आपके डिसीजन की और जोश की। हमें पता है हम काबिल हैं, पर घरेलू काम और पारिवारिक जिम्मेदारियों ने हमें इतना जकड़ा हुआ है कि खुद के सपने पूरे करने का कभी मौका ही नहीं मिला। तो आइए अपने हालातों को हराकर जुड़ते हैं Josh Talks Jobs for Women course के साथ। ये कोर्स उन सभी काबिल औरतों के लिए है जो घर पर बैठकर काम करना चाहती हैं और महीने के महीने एक इनकम अर्न करना चाहती हैं, फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट बनने के लिए। अब खुद को रोकने का नहीं बल्कि आगे बढ़ने का समय है, पर कैसे, ये जानने के लिए नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करें।